केak के लो गाईज वेलोकम इन माई नो अन अदर ब्लॉग आज हम आप सभी को दिखाने जा रहे हैं रेडियो राम इछाप एफेम आप सभीने देखा होगा या नहीं देखा होगा लगवग महीं देखें होगे रेडियो इस्टेशन कैसा होता है वह आज आप सभी को हम दिखाने जा रहे हैं चलिए इस ब्लॉग में बने रहे हैं अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देजिए और वीडियो को लाइक किजिए और देखिए आगे कैसा है ये रेडियो इस्टेशन कैसा होता है तो दिखातने जा रहे हैं देखे तो गाइज अभी हम बैठ गए हैं टेम्पू में और टेम्पू से जा रहे हैं रेडियो रामेच साथ इस्टेशन देखने के लिए चलिए देखते हैं कैसा है रेडियो इस्टेशन और ये मंतली का बजार है मंतली का मार्केट देवकोटा चोक जो सबसे क्राउड एरिया है सबसे अच्छा मार्केट और ये हम पहुच गए हैं रेडियो स्टेशन के नजदीक सामने वाली बिल्डिंग में उपरी फ्लोर पे रेडियो स्टेशन है अभी हम जुम करके दिखा रहे हैं ये देखे रेडि रेडियो स्टेशन के पास से बाहर का दिर्श से बहुत अच्छा लगा है इसलिए हमने रेकौर्ड कर लिया है ये देखे पहारो पर उपर घर है और सहर भी है ये देखे कैसा दिर्ष है कितना अच्छा मनुरम दिर्ष है और पहारों पर देखिए घर बना हुआ है जुन करके दिखा रहे हैं ये देखिए दूर से छोटा-छोटा घर दिख रहा है लेकिन घर है बहुत बरी-बरी विल्डिंग भी है और ये देखे रेडियो रामे का बोर्ड नजदीक से 95.8 मे audit अर ये दिखे भीतर रेकोर्डिन स्टूद्यो से रेडियो रामे चाप का कि यह रेकोर्डिंग इस्टूडियो यहिसे प्रोग्राम बन तैंब और यहीं से प्रसारन होता है तो यह देख रहे हैं रेडियो रामे साप का रेकॉर्डिंग स्टोडियो तो यह देखी प्रसारन स्टोडियो यही से प्रसारन होता है उधर दूसरे रूम में रेकॉर्डिंग होता है और यहां से प्रसारन होता है यहां पर पुड़ा सेटप लगा हुआ है कम्पीटर, मिक्सिंग मसीन सांड मिक्सिंग मसीन और फिर यही से प्रसारन ये देखिए technician एक भाई को शिखा वी रहे हैं आपर training भी देते हैं सिखने वाले नए लोग को सिखा रहे हैं अब बाहर है और चल रहे हैं अपनी घर की ओर तो ये देखिए और ये board है radio रामेजाब का अगर आप लोग नए हैं इस चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए आपका सबोर्ट आपका साथ जरूरी है थेंक यू बने रहें नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट ब्लोग देखने के लिए तब तक लिए धन्यवाद फिर मि मिलते हैं